शुरुआती द्रिशे में दुन से धके पहाडों से घिरे सुदूर गाव के भयानक माहौन को दर्शाया गया है। प्रिश्ठ भूमी में अंधेरे में डूबी पुरानी हवेली की उपस्थिती को कैद करे। शापित हवेली के बारे में भय और अंधविश्वास व्यक्त करते हुए स्थानिय लोगों की दबी छुपी बादचीप पर जोर दे। जैसे ही रात होती है। किशोरों के साहसी समों को सावधानी पूर्वक पुरानी हवेली की ओर आते हुए चित्रित करे। रहे से पैदा करने के लिए मन्द प्रकाश का उप्योग करे। हवेली की ओर जाने वाले उचे-उचे रास्ते पर छाया फैली हुई हो पात्रों को प्रवेश द्वार पर जिजकते हुए। घबराई हुई नजरों का आदान प्रदान करते समय मोंबत्या टिम्टिमाते हुए दिखाए। पुरानी हवेली के अंदर भव्य फोयर को धैती वास्तुकला और खस्ताहाल साच सज्जा के साथ चित्रित करे। हवेली के परित्याक पर जोर देने के लिए मकडी के जाले और फटे हुए टेपेस्ट्री का परिचय दे, प्रैत्वाधित हवेली की चर्मराती गून से घिरे, दमनकारी सन्नाटे और किशोरों की असुरक्षा को व्यक्त करे। एक मंद रोशनी वाले कमरे में किशोरों के सामने साकार होती भूतिया आकरिती को प्रकट करें, वर्नक्रमिय दिकाई की खोखली आखों और फटे गाउन को उजागर करने के लिए प्रकाश का उप्योग करें, पात्रों को डर से जमे हुए दिखाए क्योंकि भूतिया प् की भूल-बुलया में परिवर्तन को चित्रित करता है, किशोरों के भटकाव को व्यक्त करने के लिए विक्रित द्रिष्टिकोन और अतियथार्थवादी कलपना का उप्योग करें, अंदर बंध हो रही दीवारों को उजागर करें, जो द्वेशपूर्ण रहस्यों को जपे हुए कक्ष की खोज का वर्नन करें, उस भूतिया आकरिती को दिखाएं जो समू से अभिशाप तोडने की याचना कर रही है, जिसमें कलाकरिती से एक अशुप चमक निकल रही है, हताश माहौल पर जोर दे, क्योंकि किशोर हवेली के यातनापूर्ण इतिहास की जपे हुई आत्माओं की रहाई और कुरानी हवेली के पतन के प्रतीक के रूप में एक चकाचौन्द रोशनी का उप्योग करें, जैसे ही अंधेराख महो जाता है, मोक्ष के क्षण को क्यात कर लें, साथ ही गाव हवेली के विनाश और अभिशाप के हटने का गवाव बन सूसकरी